नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका Winners Education Point में। आज के वीडियो में हम दो महत्वपूर्ण प्रश्नों के उत्तर जानेंगे जो कि आपको हूबहू मेंस परीक्षा में इसी तरीके से लिखने हैं। यदि एक प्रश्न आते हैं तो आपको इनमें अतिरिक्त कुछ भी करने की आवश्यकता नहीं है। अब पहला क्वेश्चन आप देखिए, यहाँ पे आप देख सकते हैं, भारत में विश्व स्वास्थ्य सेवाओं के स्तर बताइए। तो भारत में स्वास्थ्य सेवाओं के स्तर का आशा है कि किस किस स्तर पर स्वास्थ्य सेवाएं दी जाती हैं। जैसे हम सुनते हैं प्राथमिक स्तर, द्वितीय स्तर, तृतीयक स्तर, तो हम जानेंगे कि क्या होते हैं। तो भारत में स्वास्थ्य सेवाओं की स्थिति जानने हेतु निम्न स्तर हैं। पहला है प्राथमिक स्तर। स्वास्थ्य देखभाल का परिधि स्तर होता है, यानी कि सबसे नीचे लेवल का स्तर है, यानी कि जो गांव-गांव में, पंचायतों में फैला हुआ है, परिधि स्तर बोला जाता है। और इसके अंतर्गत प्रशिक्षित दाई होती हैं, ग्रामीण गाइड होते हैं, बहुउद्देशीय महिला कार्यकर्ता होती हैं और या पुरुष कार्यकर्ता भी हो सकते हैं। इनसे मिलकर प्राथमिक स्तर बनता है। द्वितीय स्तर में हम देखेंगे कुछ ऐसी स्वास्थ्य सेवाएं जिनके लिए व्यावसायिक व्यक्तियों की सेवाओं की आवश्यकता होती है। थोड़े प्रोफेशनल लोग यहाँ पे चाहिए होते हैं, चाहे वो डॉक्टर हो चाहे नर्स हो। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि प्रशिक्षित दाई थी, ग्रामीण गाइड थे और बहुउद्देशीय महिला कार्यकर्ता थी, जबकि द्वितीय स्तर में प्रोफेशनल व्यक्तियों की आवश्यकता होती है। तृतीयक स्तर में जो है बहुत अत्यधिक विशेष प्रकार की सेवाएं दी जाती हैं। ये सेवाएं जैसे राज्य अस्पताल, मेडिकल कॉलेज, जिला अस्पताल, राष्ट्रीय संस्थान, एम्स आदि जैसे परिष्कृत संस्थान द्वारा प्रदान की जाती हैं। तो ये स्तर हो जाता है दोस्तों जो एडवांस लेवल है, जिसमें केवल विशेष प्रकार की सेवाएं प्रदान की जाती हैं, वो तृतीयक स्तर होता है। दोस्तों केंद्र स्तर पर स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय होता है। इसके अलावा राष्ट्रीय कार्यालय, निदेशालय स्थापित होते हैं। राज्यों की स्वास्थ्य प्रशासन में स्वायत्तता होती है, यानी जो स्वास्थ्य होता है वो राज्य का विषय है, इसीलिए राज्य उस पर कानून बनाने और उसके प्रशासन के लिए स्वतंत्र है। राज्य के अंदर चिकित्सा सेवा, स्वास्थ्य सुविधा राज्य सरकारों का जिम्मा है। स्थानीय निकाय भी निकाय स्तर पर अपनी भूमिका निभाता है। तो स्थानीय निकाय जो आर्ट जो हमारी अनुसूची है ग्यारह और बारह, उसमें कुछ अधिकार स्थानीय निकाय को भी उनके लेवल पर दिए गए हैं। तो इसको आपको इतने ही लिखना है। जब आप कुछ सिक्स मार्क का क्वेश्चन का आंसर आता है, आपने नई कॉपी देखी होगी, उसमें इतनी अत्यधिक जगह नहीं है कि आप बहुत अधिक उसमें लिखें, तो टू द पॉइंट इसी तरीके से आपको लिखना है। अगला क्वेश्चन हम देखते हैं विश्व बैंक से संबंधित। विश्व बैंक सहयोगी संस्थाओं के नाम, उद्देश्य, कार्य और आलोचनाएं। आपको ये प्रश्न या तो सिक्स मार्क में आएगा या फिर पंद्रह मार्क में आएगा। पंद्रह मार्क में आने की इसकी ज़्यादा संभावना है। तो इसमें सबसे पहले विश्व बैंक के बारे में आप बता दें कि ये है क्या। ये विश्व बैंक जो है एक तरीके से एक संयुक्त राष्ट्र की विशिष्ट संस्था है। इसका उद्देश्य सदस्य राष्ट्रों का पुनर्निर्माण और विकास कार्यों में आर्थिक सहायता प्रदान करना है। आर्थिक सहायता प्रदान करने के लिए सदस्य देशों को ऋण देती है।
यह सदस्य देशों को आर्थिक पुनर्निर्माण और विकास कार्यों के लिए दीर्घकालीन ऋण प्रदान करता है। स्थापना इसकी कब हुई थी? 1945 में। सदस्य देश अभी वर्तमान में एक सौ नवासी हैं। मुख्यालय इसका वॉशिंगटन डीसी यूएसए में है। विश्व बैंक की कुछ सहयोगी संस्थाएं हैं जिनसे मिलकर विश्व बैंक बना हुआ है। दरअसल विश्व बैंक कोई एक बैंक नहीं है, ये अलग-अलग उसकी शाखाओं से मिलकर बना हुआ एक संगठन है। इसमें सबसे पहले आईबीआरडी आता है। इसमें International Bank for Reconstruction and Development, ये बहुत पुराना जो है ये भाग है। आईडीए है, डेवलपमेंट एसोसिएशन है, इसके तहत जो है सस्ती दरों पर ऋण प्रदान किया जाता है सदस्य देशों को। आईएफसी है, इंटरनेशनल फाइनेंस कमीशन है। आईसीसीआईडी है, इसके तहत जो डिस्प्यूट्स होते हैं, जो सदस्य देश होते हैं उनके कुछ डिस्प्यूट होते हैं, कुछ उनके ऐसे मामले रहते हैं जिनको सुलझाना होता है, तो उनके लिए ये बनाया गया है। फिर एम आई जी ए, इसके तहत जो इन्वेस्टमेंट है वो तृतीयक दुनिया के देश यानी तीसरी दुनिया के देश जिन्हें कहा जाता है, जो अत्यधिक गरीब हैं, ऐसे देशों में तकनीकी और वित्तीय इन्वेस्टमेंट के लिए मीगा काम करता है। विश्व बैंक के उद्देश्य नेक्स्ट पॉइंट आते हैं प्रश्न का। तो इसी तरीके से आपको लिखना है, ऐसा फ्लो चार्ट आप बना सकते हो छोटा सा, और एक ब्रीफ में आप world bank के बारे में बता सकते हो। इस इसके बाद आपको उद्देश्य, कार्य और आलोचनाएं लिखनी है। तो सबसे पहले उद्देश्य पर चलते हैं। युद्ध युद्ध अर्जित अर्थव्यवस्थाओं का पुनर्निर्माण होते हुए, युद्ध से जो नुकसान होता है अर्थव्यवस्थाओं को, युद्ध जर्जित अर्थव्यवस्थाओं के पुनर्निर्माण करने के लिए उनको कुछ सहायता राशि world bank द्वारा दी जाती है। शांतिकालीन आवश्यकताओं के अनुरूप उत्पादक शक्तियों को पुनः वित्त उपलब्ध कराना। तो इस प्रकार से जो शांतिकालीन आवश्यकताओं के अनुरूप उत्पादक शक्तियों को पुनः वित्त उपलब्ध कराता है। अल्प विकसित राष्ट्रों में साधन और उत्पादन की सुविधाएं देता है। लघु और बृहद इकाइयों आवश्यक परियोजनाओं के समन्वय हेतु ऋण प्रदान करता है। अब यहाँ पे कोई प्रधान कार्य और जो गौण कार्य हैं उनके बारे में हम जानेंगे। world bank के प्रधान कार्यों में आता है सदस्य राष्ट्रों के विकास हेतु ऋण उपलब्ध कराना। बैंक अपनी प्रदत्त पूंजी के 20% तक अपने कोष से सदस्य देशों को ऋण दे सकता है। यानी जो यदि सौ रुपये world bank के पास हैं तो उनमें से वह बीस रुपये ही ऋण दे सकता है। ऋण की मात्रा, ब्याज की दरों का निर्धारण भी करता है, यह भी एक कार्य है। इसी का विश्व बैंक के ऋण किसी परियोजना विशेष के लिए स्वीकृत किए जाते हैं, तो इसकी स्वीकृति भी एक परियोजना को जब विशेष को आप प्रेजेंट करते हैं world bank के समक्ष, तब उसके पश्चात world bank जो है ऋण प्रदान करती है। पुनर्निर्माण एवं विकास हेतु ऋण प्रदान करने के अतिरिक्त विश्व बैंक द्वारा सदस्य राष्ट्रों को विभिन्न प्रकार की तकनीकी सेवाएं भी उपलब्ध कराई जाती हैं।
बहुत आलोचना world bank के इस आधार पर होती थी कि यह केवल ऋण प्रदान करती है, तकनीकी सहायता नहीं देती है, सेवा नहीं देती, क्योंकि जो थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज़ हैं, विकासशील देश हैं, उनमें तकनीकी की भी उतनी ही आवश्यकता है जितनी की वित्त की आवश्यकता है। तो ये तकनीकी सेवाएं भी उपलब्ध कराता है। विश्व बैंक की आलोचना होती है ऊंची ब्याज दरों के कारण, अपर्याप्त संसाधनों के कारण, आधारभूत उद्योगों के लिए ऋण नहीं देने के कारण। ये आपने सुना होगा, world bank आधारभूत उद्योगों को ऋण नहीं देता है, बड़ी-बड़ी परियोजनाओं और सरकारों को ऋण देता है। ऋण की कठोर शर्तें होती हैं, जो आपने, जो आपने खाका या मॉडल पर जो है रिप्रेजेंट किया है उसी के तहत ये विशेष परियोजनाओं के तहत ही ऋण देते हैं। बैंक का उधार देने का तरीका दोषपूर्ण है। ऋणदाता की मुद्रा में भुगतान करना ऋण देश के लिए समस्या उत्पन्न करता है, यानी कि डॉलर में यदि उन्होंने ऋण दिया है तो उसी में देश को, चाहे वो कोई भी देश हो, चाहे इंडिया हो, इंडिया में रुपए चलते हैं, लेकिन इंडिया यदि भुगतान करेगा अपने ऋण का तो वो डॉलर में करेगा। तो ये एक समस्या है विभिन्न देशों की। इसके अलावा उपयुक्त आलोचनाओं के बावजूद विश्व बैंक का विकासशील देशों के आर्थिक विकास में महत्वपूर्ण योगदान है, इससे डिनाई नहीं किया जा सकता। तभी इतने वर्षों तक यह संस्था जो है अभी तक मौजूद है और एक सराहनीय कार्य कर रही है और बहुत महत्वपूर्ण अंग के रूप में संयुक्त राष्ट्र में कार्यरत है। तो इस तरीके से आप brief short and sweet answer यदि आप लिखोगे तो वर्तमान जो कॉपी है जिसमें आपको बहुत अधिक जो है लिखने की गुंजाइश नहीं रह जाती, केवल टू the point और प्रासंगिक सामग्री ही लिखना आवश्यक होता है। तो ऐसी स्थिति में यह प्रश्न के उत्तर आपके लिए बहुत रामबाण हैं। इस वीडियो में इतना ही, आगे इसी तरह के वीडियो आते रहेंगे। I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। यदि पसंद आया तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि इसी तरह के वीडियो के नोटिफिकेशन आपके मोबाइल में आते रहें। धन्यवाद।